आज हम ब्राइन ट्रेसी की बुक तट 21 सक्सेस सिक्रेट औफ सेल्फ मेड मिलेनियर्स का हिंदी ट्रांसलेट करेंगे यहां हम सिखेंगे कि कैसे साधरन व्यक्ति और साधरन आर्थिक परिणाम पाते हैं यहां किताब आपको करोड़ पती बनने के स्टेप पाई स्टेप सुत्र देगी चाहे आज आज आप जीवन में कहीं भी हो आप लक्षे बनाना, योजनाए बनाना और खुद को इसके लिए विवस्तित करना सीखेंगे जो आप जीवन में पाना चाहते हैं ब्रैंट ट्रेसी के बेवारिक सुजाओं का इस्तेमाल करें और जीवन में उस शिगरिता से आगे बढ़ें जिसकी आपने कभी कलपना नहीं की होगी आप से बहतर और आप से स्मार्ट कोई भी नहीं है सफल लोग महज वो लोग होते हैं जो इन 21 सफल रहसियों का इस्तेमाल करते हैं तो आईए शुरू करते हैं पहला रहसिय, बड़े सपने देखें मार्क्स और एशियस ने कहा है कि बड़े सपने देखें केवल बड़े सपनों में ही वो शक्ति है जो इंसान के मन को आगे बढ़ाता है सहु निर्मित करोड़ पतियों का पहला रहस्य बिलकुल सहज है बड़े सपने देखें, सुएं को सपने देखने की अनुमती दें आप जैसा जीवन ब्यतीत करना चाहते हैं उसकी कलपना करने और सपने देखने की खुद को अनुमती दें आप कितना पैसा कमाना चाहते हैं, कितना bank balance चाहते हैं, इसके बारे में सोचे, सभी सरुत कृष्ट महिला और पुरुष, शुरुआत कुछ अच्छे सपने से करते हैं, ऐसे सपने जो उस से अलग है, जो आज उनके पास हैं, आपने वो गाना सुना होगा, सपने बन जाएं अपने, यह आपके और सब के लिए सकते हैं, कल्पना करें कि आप जीवन में क्या कर सकते हैं, क्या बन सकते हैं, इस पर कोई पावंदी नहीं है, कुछ समय के लिए कल्पना करें कि आपके पास पूरा समय है, काफी पैसे हैं, काफी शिक्षा हैं, सभी दोस्त हैं, सभी पह बैवार के लिए कैसा जीवन चाहेंगे। भविश्य से शुरू करके पीछे देखने का अभ्यास करें। यह एक शक्तिशाली तकनीक है जो हमेशा बहुत अच्छा काम करने वाले महिला और प्रुश दोरा बैवार में लाई जाती है। इस तरह सोचने का आपके दिमाग और बैवार पर अधुद असर होगा यह इस तरह काम करता है। खुद को पांच साल आगे रखें। कल्पना करें कि पांच साल बीत गये हैं और आपका जीवन हर तरह से परफेक्ट है। यह कैसा दिख रहा है। आप क्या कर रहे हैं। आप कहां काम कर रहे हैं। आप कितने पै प्रविता का ख्याल जितना साफ होगा आप उसकी तरफ और वो आपकी तरफ उतनी ही तेजी से बढ़ेंगे। आप जीवन में कहां जा रहे हैं। अगर इसकी तस्वीर आपके दिमाग में साफ होगी तो आप अपने सपनों को साकार करने में ज्यादा सकारात्मक उत्साहित और ध्रड होंगे। आप अपने सवभाविक सरंचनात्मक को सक्रिय करेंगे और आपको सपने को यधार्त में बदलने का एक के बाद एक सुझाव मिलेगा। आपकी प्रविर्ती हमेशा अपने प्रमुक सपने और ख्याल की दिशा में बढ़ने की होती है। खुद को बड आपके आत्म विश्वास का स्तर बढ़ाता है यह बिक्तिकत स्तर पर आपके खुद के लिए सम्मान और खुशी बढ़ाता है। अगर आप सपना देखते हैं तो एक चीज बहुत दिल्चस्फ है इसके बारे में यह आपको पहले से बहतर काम करने के लिए उकसाता है ऐसा क जो आपने पहले कभी नहीं किया यह एक परमुक सवाल है आपके लिए खुद से बार बार पूछें और जवाब मांगें अगर मुझे पता है कि मैं और सफल नहीं होंगा तो वो कौन सा सपना है जिसे देखने की मैं हिम्मत करूंगा अगर आप किसी लक्षे की सफलता के ल कि आप और सफल नहीं होंगे यह जो भी हो उसे लिखें और कल्पना करना शुरू करें कि आप उसे पहले से ही हासिल कर चुके हैं तब पीछे देखें कि आज आप कहा हैं जहां आप पहुँचना चाहते हैं उसके लिए आपने क्या क्या किया होगा आपने इसके लिए क्या बदलाव लाए होंगे, किस चीज की शुरुवात की होगी और किस चीज का अंत, आप किस के साथ होंगे, अगर आपका जिवन हर तरह से परफेक्ट होता है, तो कैसा होता, इनके जवाब जो भी हो, पहला कदम आज बढ़ाएं, बड़े सपने देखना आपकी आर्थिक स्वत वो कभी कोशिश ही नहीं करते, वो कभी शुरुआत ही नहीं करते, जो कमाते हैं, वो सारा खर्च कर देते हैं, केवल कुछ बचा कर, लेकिन जब आप आर्थिक स्वतनता के लिए बड़े सपने देखना शुरू करेंगे, तो आप खुद को और अपने जीवन को देखने का नजरिया बदल देंगे, आप कुछ अलग काम करना शुरू करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके धीरे धीरे, जब तक कि आपका जीवन बहतरी के लिए बदल नहीं जाता, बड़े सपने देखना आर्थिक सफलता और सव निर्मित करोड़ पती बनने का पहला कदम है, यहां पर आपके लिए अभ्यासकारिय है कि अगर आपकी सफलता पूरी तरह से तै हो, तो आप क्या क्या करेंगे, उनकी एक सूची बनाएं और तब कोई एक काम करने की सोचें और उसे तुरंत करें। दूसरा रहसे, आपको किस दिशा में जाना है उसे जाने, थोमस केराइल के अनुसार एक इनसान एक सपष्ट परियोजन के साथ उबड़ खावड रास्ते में भी उन्नती कर लेगा, लेकिन अगर परियोजन सपष्ट ना हो, तो अच्छे रास्ते पर भी उन्नती नहीं हो जादातर समय वही बनते हैं जो आप सोचते हैं, दो बातें किसी भी चीज से अधिक महत्वकुन है, पहला, जिवन में आपके साथ वही होता है जो आप सोचते हैं, और दूसरा, आप उस बारे में कैसे सोचते हैं, सफल विक्तित जादातर समय अपने लक्ष के बारे में सो अगर आप अपने लक्षे के बारे में सोचते हैं, बातें करते हैं, उसकी कलपना करते हैं, तो आप उस लक्षे को पाने में उन साधरन इंसानों से कहीं ज्यादा नजदी हो जाते हैं, जो केवल अपनी समस्याँ और चिंता के बारे में बातें करते हैं, यहां साथ कदम का ए इसा नहीं कर पाते दूसरा अपने लक्षे को स्वष्ट लिखें जब आप अपने लक्षे को लिखते हैं तो आपके हाथ और दिमाग के बीच कुछ अदुध होता है तीसरा हर लक्षे के लिए समय सिमा बनाएं अगर लक्षे बढ़ा है तो उसे कई भागों में बांट कर चौथा लक्षे तक पहुँचने में आपको जो करना होगा इस बारे में आप जितना सोच सकते हैं उन सब की सूची बनाएं अगर आपके दिमाग में नए सुझाव आते हैं तो उसे शामिल करते रहें जब तक कि आप लक्षे हासिल ना कर लें पांचवा अपनी सूची के अनुसार कारे करने की योजना बनाएं निरने लें कि पहले आप क्या करेंगे और बाद में क्या तै करें कि क्या ज़्यादा महतुपून है और क्या कम छटा अपनी योजना पर तुरंत काम करना शुरू करें बहुत से लक्षे और योजना कभी कभी केवल टाल मटोल के कार हर दिन ऐसा करना आपको बड़ी सफलता देगा। यहां सब के लिए अभ्यास है, एक कागज लें, उसके उपर बीच में लक्षे शर्ब्द को आज की दिनाग के साथ लिखें। जब दस लक्षियों की एक सूची बनाएं, जो आप अगले बारा महिने में हासिल करना चाहते हैं, अपने लक्षे को वर्तमान काल में लिखें, यह लक्षे की शुरुवात आए से करें, उसे ब्यक्तिकत बनाने के लिए, जब आप अगले साल के लिए दस लक्षे बनाएंग दस लक्षे बनाने के बाद एक बार सूची को देखें और इन सवालों को खुद से पूछें, इस सूची का कौन सा लक्षे अगर आप हासिल कर लेते हैं, तो उसका आपके जीवन पर बहुत जादा परभाव पड़ेगा, जवाब जो भी हो, उस लक्षे को गोल करें, उसे एक नमबर दें, भविशे का सबसे महत्वपून लक्षे, उस लक्षे के लिए समय सीमा बनाएं, योजना करें, काम शुरू करें, और हर दिन कुछ ऐसा करें, जो आपको लक्षे की और ले जाएं, अब से उस लक्षे के बारे में हर समय सोचें और बातें करें, सोचें की वो लक्षे आप कैसे पा सकते हैं। उन बिभिन कदमों के बारे में सोचें, जो आप अपने लक्षे को यथार्थ में बदलने के लिए ले सकते हैं। यह अभ्यास आप में स्पूर्थी लाएगा, आपकी उर्जा और सामर्थे को बढ़ाएगा। आज के लिए अभ्यास कारे हैं कि हमेशा लिख कर सोचें, जो लक्षे आप बनाते हैं, उसे लिखें और उसे हासिल करने की योजना बनाएं। यह अभ्यास केवल अकेले ही आपको सौ निर्मित क्रोड़पती बना सकता है। तीसरा रहसे, खुद को एक सेल्फ एम्पलाइट की तरह देखें। विलियम्स हैनले ने कहा है कि मैं अपनी आत्मा का अधिकारी हूँ, मैं अपनी किसमत का मालिक हूँ। अभी से पूरी तरह से यह सुईकार करें कि आप जो भी हैं, जैसे भी हैं और जैसे भी होंगे, उसके लिए शत्परतिशत चिम्मेदार आप हैं। बहाने बनाना छोड़िए, अपनी खामियों या अपनी समस्याँ के लिए दूसरों को दोश मत दीजिए। आपके जीवन में आप जिन बातों से खुश नहीं हैं, उनकी शिकायत करना बंद करें, किसी भी बात के लिए अन्य लोगों की निंदा ना करें, अगर आपके जीवन में कुछ ऐसा है जो आपको पसंद नहीं हैं, तो उसके लिए आप जिम्मेवार हैं, उसे बदलना आप आपके हाथ में हैं, वो शक्ती आपके पास हैं, अमेरिका के टॉप तीन पर्तिशत लोग खुद को सेल्फ एम्पलोईड की तरह देखते हैं, उनके वेतन चक पर कौन हस्ताक्षर करता है, इसे कोई फरक नहीं पड़ता, सबसे बड़ी गलती जो आप कर सकते हैं, वो यह ह सोचना कि आप खुद के लिए नहीं, बलकि किसी और के लिए काम करते हैं, आप हमेशा सल्फ एम्पलोईड हैं, कोई फरक नहीं पड़ता कि आप कहां काम करते हैं, जब आप खुद के लिए एक सल्फ एम्पलोईड की तरह देखते हैं, तो आप एक entrepreneur mentality विक्सित करते हैं, आप इस बात का इंतजार नहीं करेंगे, कि कुछ होगा, आप खुद शुरुआत करेंगे, खुद को अपने जीवन का मालिक समझेंगे, आपका स्वास्ते, आपका आर्थिक सुख, आपकी जीवन शेली, आपके रिष्टे, आपका घर, गाड़ी, हर कुछ आपके हाथ में होगा, सो निर्मित करोड़पती की यही सोच होती है, सो जिम्मेदार लोग, रिजल्ट को सोच कर काम करते हैं, वो हमेशा शुरुआत करते हैं, वो और भी जिम्मेदारी के लिए उत्सुक रहते हैं, परिणाम सवरूप, संस्था के लिए वो बहुत कीमती और आदरनी बन जाएं, तो आप क्या बदलाव लाएंगे, जवाब जो भी हो, उसे लिखें, उसकी योजना करें, तुरंत लागू करें, यह काम एक अकेले का ही आपके जीवन में बदलाव लाएगा, यहां अभ्यास कारे है कि आपके आर्थिक लक्षे को पूरे मन से ना करने का कारण च पूरी तरह से खुद लें और आप से ही काम शुरू करें, चौथा रहसे, वो काम करें जो करना आपको पसंद है, ब्रैंट ट्रेसी ने कहा है कि जब आप वो काम करना शुरू करेंगे, जो आपको पसंद है, तो फिर जीवन में आप कभी दूसरे दिन काम नहीं करेंगे, वो काम करना जो आप पसंद करते हैं आर्थिक सपलता के महान रहसियों में से एक है। जीवन की प्रात्मिक जिम्मेदारियों में एक है कि वो काम खोजना जिसे करने में आपको मजा आता है। वो क्या है जिसके लिए आपके पास सोभाविक टैलेंट है। उसे खोजें और फिर खुद को पूरी तरह से उसमें समर्पित कर दें। सो निर्मित करोड़पती वो होते हैं जो एक ऐसा कारेश धूंडते हैं जहां उनके सोभावी गुन और योग्यता का सही सही सद्यूप्योग होता है और तब वो रिजल्ट हसित कलते हैं। अदिपतर करोड़पती कहते हैं कि उन्होंने जीवन में एक दिन भी काम नहीं किया। आपको एक ऐसा शेत्र ढूंड़ना है जहां आप पूरी तरह से तल्लीन हो जाए। यहां आपके सोभावी गुन और योग्यता का पूरी तरह से सद्यूप्योग हो। अगर आप वो काम करते हैं जिने करना आपको पसंद है तो आप लगातार अपने अंदर उत्तेजना उरजा पाएंगे। आप हर समय उसे और भैतर बनाने के सुझाओ पाएंगे। यहां आपके लिए एक सवाल है अगर आप आज एक लाख रुपे जीतते हैं तो क्या आप कल भी वही काम करेंगे जो आप आज कर रहे हैं। यह एक बहुत अच्छा सवाल है यह एक सिधा जवा सवाल है जो आप से पूचता है कि अगर आप के पास पैसे और समय की कमी ना हो और आपको पैशा चुनने की सोतनता हो तो आप क्या करेंगे। सव निर्मित करोड़ पती अगर लाख रुपे जीतते हैं तो वो कल भी वही करेंगे जो वो आज कर रहे हैं। वो केवल काम का तरीका और स्तर बदलेंगे। लेकिन वो अपने काम से इतना प्यार करते हैं कि वो उसे छोड़ने का सोचेंगे भी नहीं। शायद वियुसक जीवन की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। वो आपके पास पैशों के बहुत सारे बिकल्फ हों तो अपने लिए वो चुनना जो आपको पसंद है। और जब खुद को उस शेत में समर्पित कर देना यह काम आपके लिए कोई और नहीं कर सकता। यहां अभ्यास कारे है कि वो काम ढूंडे जिसे करने में आपको मज़ा आता है। आज तक आपकी सफलता के लिए कौन सा कारे जिम्मेदार है। अगर आप कोई भी काम कर सकते हैं और सफल हो सकते हैं तो आप कौन सा काम चुनेंगे। इसे एक लक्षे की तरह बनाएं। य जिवन की क्वालिटी इस बात पर निर्भर करती है कि आपका बहुत अच्छा करने का वचन कितना गहरा है। आपने क्या शैत्र चुना है इससे कोई फरक नहीं पड़ता। आज आप जो करेंगे बहुत अच्छे से करेंगे। ऐसा संकल्प लें। अपने शैत्र के टॉप 10 परतिशत में पहुँचने का लक्षे बनाएं। निर्ने लें कि आप जो भी करेंगे बहुत अच्छा करेंगे। यह आपका जिवन बदल सकता है। लगबख सभी सफल व्यक्ति अपने द्वारा चुने शैत्रों में बहुत ही योग्य होने के कारण जाने जाते हैं। या कोई जो आज बहुत अच्छा कर रहा है गलतियां उससे भी हुई है जो अन्य लोगों ने किया वो आप भी कर सकते हैं। यहां सफलता का एक नियम है आपका जीवन तभी बहतर होगा जब आप बहतर होंगे और आप खुद को और अपने जीवन को कितना बहतर बना सकते हैं इसकी कोई सीमा नहीं है आपका यह निरने कि आप जो भी शैतर चुनेंगे उसमें बहुत अच्छा करेंगे टॉप दस परतिशत में पहुंचेंगे यह सपलता का सुत्र है यह आपके सम्मान आपके गोरब की बनियाद है जब आप वास्तों में कुछ बहुत अच्छा करे तो आप खुद के लिए बहुत अच्छा महसूस करेंगे बहुत अच्छा करना आपके विक्तितों को परवावित करेगा सभी के साथ आपके रिष्टों को अच्छा करेगा जब आप अपने शैतर के टॉप 10 परतिशत में पहुंचेंगे तो आप पहद अच्छा महसूस कर आज आप हर चीज में बहुत अच्छे नहीं हो सकते आप एक कोशल ढूंडिए जिसमें आप बहुत अच्छे हैं और खुद को समर्पित कर दीजिए इसे एक लक्ष की तरहे लें योजना करें और हर दिन इसे बहतर बनाने के लिए कदम उठाएं इससे आपके जीवन में जो मुख परिणाम शेत्र चुने आपके शेत्र में वो कौन सा काम है जो आपको आपके शेत्र में उपर तक ले जाएगा आप किन कामों में मजबूत और किन में कमजोर हैं आज ही योजना बनाएं कोई एक कोशल चुनने की जिसमें आप अप्यास करके बहुत अच्छा कर सकत हैं छटा रहस्य देर तक और परिक्षम से काम करें जैम स्थरवर ने कहा है कि मैं जितना परिक्षम करूंगा उतना भाग्यवान बनूंगा सभी सव निर्मित करोड़ पती बहुत ही ज्यादा मेहनत करते हैं वो और लोगों से जल्दी शुरुआत करते हैं ज्यादा कड़ करने वालों की सुची में आने के लिए और अपने शेतर में परतिष्टा पाने के लिए वो कड़ी मेहनत करते हैं और यह जानकारी सबको होती है आईए 50 प्लस फॉर्मूले का अभ्यास करते हैं यह फॉर्मूला कहता है कि आप हर सब्ता 40 गंटे काम करते हैं 40 गंटे के बा आपको बड़ी आर्थिक सफलता कभी नहीं मिलेगी आपको अपने सह कर्मियों के द्वारा कभी भी बहुत आधर और सम्मान नहीं मिलेगा आप औस तन 40 गंटे पर सब्ता काम करके हमेशा मीडियो कर ही रहेंगे लेकिन 40 गंटे के बाद का एक गंटा आपके भविशे के ल रहे, कोई नहीं ले सकता, अमेरिका में सो निरमित करोड़ पती सफ्ता में उस्तन लगबग 60 गंटे काम करते हैं, उन में से कई 70 या 80 गंटे काम करते हैं, खास कर उनके जीविका की शुरुआत में, वो सफ्ता में 5 की बजाए, 6 दिन काम करते हैं और ज्यादा देर तक काम करते हैं अगर आप किसी सो निर्मित करोड़ पती से बात करना चाहते हैं तो आपको समय आफिस आवर के पहले या बाद में मिलेगा सभी करोड़ पती आफिस में अन्य स्टाप के आने से पहले आते हैं और उनके जाने के बाद जाते हैं और यहां एक सुत्र है जब आप काम क कि मुझे काम पर वापस जाना है और अपना काम करें। अपने किसी भी काम, कपड़े धोना, बातें करना, पेपर पढ़ना कम ना करें। जब आप काम कर रहे हैं तो पूरे समय काम करें। आज ही बहुत परिक्षम करने का प्रण लें। अपनी कंपनी में सबसे महनती आपकी महनत, लोगों का ध्यान आपकी और खिंजेगी। यहां अप्यास कारे हैं कि हर दिन जितने घंटे आप काम करते हैं, उन्हें बढ़ाने की योजना करें। आफिस एक घंटे पहले पहुँचने का निरने लें। लंच समय में जब सब जाते हैं तब आप काम करें। आफिस के एक घंटे बात तक काम करें। हर दिन दो घंटे ज़्यादा काम करने का निरने आपको दो गुना परिणाम देगा। साथवां रहसे. जизнес बेटले ने कहा है कि हर समय सीखना किसी भी शैतर में सपलता के लिए कम से कम जरूरत है। आप ने जिस शैतर को चुना है वस्तुतो उसमें सीखने और सुधार लाने के लिए आप کے पास ओसमीत सामर्थे है। आप के पास कही ज्यादा दिमाग, योगय और ग्यान है जो आप बाकी के जRISन में इस्तमाल कर सकते हैं आप जतना सोचते हैं उस से कहीं जजादा समार्ट आप हैं ऐसी कोई भादा नहीं जिस पर आप काबू नहीं पा सकते। ऐसी कोई समस्या नहीं जिसका आप समादान नहीं कर सकते ऐसा कोई लक्षे नहीं जो आप हासिल नहीं कर सकते बस आपको अपने दिमाग की शक्ति का उप्यो करना है लेकिन आपका दिमाग एक मास पेशी की तरह है यह तभी विक्सित होगा जब आप इसका इस्तेमाल करेंग अच्छी ख़बर ये है कि जितना आप सीखेंगे उतना ज्यादा आप सीख सकते हैं। ठीक उसी तरह जैसे स्पोर्ट्स में जितना आप खेलेंगे उतना अच्छा खेलते रहेंगे। आपका समर्पन सीखने के लिए जितना अच्छा होगा उतना अच्छा आप सीखेंगे। लीडर्स हमेशा सीखते हैं, यह 21 सदी का सूत्र है, आपको अपने शेत्र में सफलता के लिए जीवन भर सीखते रहना होगा। आज ही तै करें कि आप अपने कोशल के विद्यारती बनेंगे और जीवन भर उस कोशल के लिए पढ़ते और लिखते रहेंगे और उसे हमेशा सीखते रहेंगे। जीवन भर सीखने के लिए तीन सूत्र है, पहला सूत्र, अपने लक्षे में कम से कम 30 से 60 मिनट रोज पढ़ाई करें, पढ़ाई और दिमाग का वही रिष्टा है जो कसरत और शरीर का होता है, हर दिन एक घंटा पढ़ने से आप सब्ता में एक किताब पढ़ लेंगे, एक किताब हर सब्ता मतलब हर साल 50 किताब, मतलब अगले 10 सालों में 500 किताबें, क्योंकि ओसतन आदमी साल में एक किताब से भी कम पढ़ता है, इसलिए अगर आप इस तरह पढ़ते हैं, तो अपने शेतर में बहुत आगे निकल जाएंगे, जीवन भर सीखने का दूसरा शुत् जाते हैं, साधारनता इंसान गाड़ी में हर साल तकरिवन 500 से 1000 घंटे बैठता है, अपनी गाड़ी को सीखने की मशीन में बदलिये, कभी भी अपनी गाड़ी बिना ओडियो प्राग्राम के ना चलाएं, बहुत से लोग इस ओडियो प्रोग्राम से करोड़ पती बन गए ह यही कारण है कि आडियो प्रोग्राम को प्रिंटिंग प्रेस के आविशकार के बाद सबसे महतुपून खुज माना गया है, जीवन बड़ सीखने का तीसरा शुत्र है, वो हर कोर्स या सेमिनार अटेंट करें, जो आपको लगता है कि वो आपको आपके शेतर में बहतर बन बलता में मदद कर सकते हैं, जीवन भर सीखते रेने का निरने आज ही लें, इससे आपकी जीविका में जो प्रभाव पड़ेगा आप दंग है जाएंगे, यह आपके सो निर्मित करोड़ पती बनने का परमुक कारण बन सकता है, यहाँ अभ्यासकारिय है कि कोई एक विश पिशे चुनें, जो आपको आपके शेत्र में ज्यादा प्रोड़क्टिव और सक्षम बना सकता है, उस शेत्र में बहुत अच्छा करने की सोचें, इसे खुद से करना बनाएं, और जब तक इस पिशे पर रोज पढ़ते रहें, इस पिशे पर ओडियो प्रोग्राम सुने सेमिनार में जाएं, इन सुत्रों पर ऐसे काम करें, जैसे आपका भविश्य इस पर निर्वर हो, और वात्सव में ये निर्वर है भी आठवार हैसे, खुद को सबसे पहले पे करें, डबल्यू कलेमेंट स्टॉन के अनुसार, आपके कमाई पैसे में से कुछ हिसा आपका है, और अगर आप पैसे नहीं जमा करते, तो महनता के बीज आप में नहीं हैं, आज संकल्प करें, कि आप जिवन में जब तक काम अपनी आमदनी का दस परतिशत पचत करेंगे, और उसे निवेश करेंगे, हर महीने जब आप तनखुआ पाएंगे, तो दस परतिशत आर्थिक संगरे के लिए खास एकाउंट में डालेंगे, अगर हर महीने आप अपनी आमदनी का कुछ हिसा बचाते हैं, और उसे जिवन भर बचत और निवेश बहुत आसान नहीं है, इसमें अधबुत संकल्प और इच्छा शक्ती के जरूरत होती है, इसे एक लक्षे की तरहे बनाना होगा, इसे लिखें, योजना बनाएं और हर समय इस पर काम करें, लेकिन जब एक बार ये आदत बन जाएगी तो व पहिना नहीं, तो कम से कम एक हफ़ता बिलम करें, जितना बिलम आप करेंगे, खरीदारी उतनी अधिक होगी, और उतनी ही अधिक अच्छी होगी, और उतनी ही अच्छी कीमत पर आप उसे पाएंगे, लोग रिटार होते समय गरीव होते हैं, इसका एक महतुवन कारण है, उमंग में आकर के गई खरीदारी, वो कुछ देखते हैं, जो उन्हें अच्छा लगता है, बहुत कम सोचकर वो खरीद लेते हैं, वो परकिंसन लौ के शिकार हो जाते हैं, जो कहता है कि आए से मिलने के लिए बैय बढ़ता है, इसका मतलब इससे कुछ फरक नहीं बढ़त परिकंसल, लौ का शिकार नहीं होना है, अगर आप 10 पर्तिशत बचत नहीं कर सकते, तो शुरुआत 1 पर्तिशत बचत से करें, महिने की शुरुआत में ही इसे अलग कर लें, बाकी 99 पर्तिशत खर्चे के लिए रहने दें, अब आपको 99 पर्तिशत के साथ रहने की आदत हो चत खाता और निवेश खाता भी बढ़ेगा, आप अपने खर्चे पर ज्यादा ध्यान केंदरित करेंगे, आपका कर्ज पूरा होगा, एक या दो साल के अंदर आर्थिक जीवन पर आपका नियंतरन होगा, और आप सो निर्मित करोड़ पती बनने के रास्ते में होंगे, यह परिकरिया जिसने भी अपनाई, वो सफल हुए, आप भी कोशिश करें, यहां अप्यास कारे है कि धन जमा करने के लिए एक खास एकाउंट खुलें, उसमें पैसे डालें, चाहे वो कितना भी छोटा हो, और फिर उसमें पैसे डालते रहने का आउसर ढूंडें, इसे कैसे बढ़ाया जाए, इसका अध्यान करें, इस विशे पर विशे शग्यों की किताबें और मेकजीन पढ़ें, तब तक जमा करना सीखना और पढ़ना बंद ना करें, जब तक कि आप आर्थिक रूप से सोतंत्र ना हो जाएं, नोवार हैसे, अपने बेवसाई के हर पहलू को स देन केनेडी ने कहा है कि आप जो कर रहे हैं, अगर आप उसमें बहुत अच्छे बन जाते हैं, तो आपको ज्यादा पाने से और शिगरिता से आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, मार्केट बहुत अच्छे काम के लिए बहुत अच्छा इनाम देता है, औसतन काम के ल ना आपका लक्षे होना चाहिए, आपको हर छोटी बड़ी बातें सीखनी चाहिए, जिससे आप और बहतर काम कर पाएं, अपने शैतर में परकाशित हर मेर्जीन पढ़ें, नई किताब पढ़ें और अध्यन करें, अपने शैतर में एक्सपर्ट द्वारा दिये गे कोर्स और सेमिनार में शामिल हों, हर मिटिंग में उपस्तित हों, अपने शैतर के टॉप लोगों के साथ संबंद बनाएं, इंटिग्रेटिव कम्पलेक्सिटी लौ कहता है कि जो इनसान किसी शैतर में सूचनाओं का इस्तेमाल कर सकता है, एकिकरन कर सकता है, बहुत जल्द वो उस शैतर के टॉप में पहुंच जाएगा, अगर आप सेल्स में हैं, तो अतीम हैतो कांक्षी बने, सेलिंग प्रिक्रिया के बारे में पढ़ते रहें, सेल्स के टॉप 20 पर्तिशत लोग, बॉटम 80 पर्तिशत लोगों से 16 गुना ज्यादा कमाते हैं, टॉप 10 पर्तिशत औ तो entrepreneurial कारे निती पड़ें और हर दिन नए सुझाओ कोशिश करें, अपने ब्योसाई या पेशे में सबसे अच्छा बनने के लिए लक्षे बनाएं, एक छोटी जानकारी सुझाओ आपके केरियर में बहुत साप बड़ा बदलाव ला सकते हैं, इसे सोचना कभी बंद ना कर यहां पर अभ्यास कारे हैं कि अपने ब्योसाई को जाने, आपको भविशे में अपने शेत्र में उपर जाने के लिए क्या गुन के जरुरत है, उस गुन को विक्सित करने के लिए आज ही योजना बनाएं और उस पर हर दिन काम करें दसवार हैसे, खुद को दूसरों की सेवा में समर्पित करें, जिग जिगलर के अनुसार, आपको जीवन में वो सब मिल सकता है जो आप चाहते हैं, अगर आप अन्य लोगों की मदद करें, उस में जो वो चाहते हैं, आप दूसरों की जो मदद करते हैं, आपको हमेशा उस समय ये सोचते हैं कि उनके ग्राकों को दूसरों से बहतर सेवा कैसे दे सकते हैं और वो नए नए तरीके अपनाते हैं खुद से सवाल करते रहें मेरा ग्राक वास्तव में क्या चाहता है मेरे ग्राक की जरूरत क्या है मैं अपने ग्राक को दूसरों से बहतर क्या दे सकता हू अगर आज मेरे ग्रहाग दूसरे से खरीद रहे हैं तो इसके कारण क्या है मैं उन्हें क्या प्रस्ताओ दूँ कि वो मेरे पास वापस आए जीवन में आपकी सफलता हमेशा अनुपातित होती है जतना आपको करना है जतनी आपसे उम्मीदें है उस से जादा आप क्या करते हैं आपको जतनी तनुख़ा मिलती है हमेशा उस से ज़धा काम करने की सोचें अपने गरहाग के लिए कुछ अधिक करें याद रखें अतरिक माईल पर कभी ट्रेफिक चाम नहीं होता आपके कारिय की सफलता आपके ग्रहाग पर निर्वर करती है इसका मतलब आपके बॉस आपके सहकर्मी और वो जो आपसे खरीदते हैं आपके ग्रहाग हैं आपके ग्रहाग वो भी हैं जो अपनी सफलता या संतुष्टी के लिए आप पर निर्वर है यहाँ एक सवाल है कि जो आपको हर दिन पूछने और जवाब देने की जरूरत है, मैं अपने ग्रहा को और अच्छी सेवा कैसे दे सकता हूँ? आप जो करते हैं उसे और अच्छा बनाने के तरीके ढूड़ें. आपके ग्रहा की सेवा के तरीके में एक छोटा सा सुधार कार्थिक सपलता का परमुक कारण बन सकता है. अपने ग्रहा की सेवा में सुधार लाने के तरीकों के बारे में कभी सोचना बंद मत करें. आज ग्रहा क सेवा का महतो पहले से कहीं ज़्यादा है, जब कभी ग्रहा क आप से किसी चीज के लिए पूछते हैं, आपका जवाब होना चाहिए बिलकुल अभी ही ये मिठे शब्द आपके ग्रहा क सुनना चाते हैं. यहां पर अभ्यास कारे हैं कि अपनी कंपनी के बाहर और अंदर अपने सबसे महतोपून ग्रहा को चुने, वह कौन लोग हैं जिस पर आप सबसे ज़्यादा निर्वर हैं? वह कौन खुद के साथ और अन्य लोगों के साथ पूरी तरह से इमांदार बनें. क्लॉड एम, विस्टल के अनुसार, सोच ही सारी संपत्ती, सारी सफलता, सारे लाप, सारे परमुख खोज, सारे आभिशकार, सारे हासिलों की वास्तिक स्त्रोत है. सबसे कीमती और सबसे आदर निय गुन जो आप अपनी परतिष्टा के लिए अपने अंदर विक्सित कर सकते हैं, वो है इमांदारी. आप जो भी करते हैं, उसमें पूरी तरह से इमांदार बनी. हर काम में अपनी इमांदारी के साथ कोई समझोता नहीं. आपके शब्द बहुत कीमती है. आपके शब्द आ आप पर बिश्वास करते हैं. कितने लोग आपके लिए काम करने को उत्सुख हैं. कितने लोग आपको परतिष्टा देते हैं. कितने लोग आपके उत्पाद और सेवा खरीते हैं. और कितने लोग कठिन समय में आपकी मदद करते हैं. आपका चरित्र आपकी सबसे बड़ी मतलब आप जो भी कर रहे हैं उसे बहुत अच्छी तरह करिए इमांदारी अंदर से प्रमानित होती है ब्यक्तिकत इमांदारी से और बहार से आपके काम की गुनवता से इमांदारी का दूसरा सुत्र है जिवन में अन्ने लोगों के साथ इमांदार बनी कभी भी ऐसा ना करे ना करें या कहें जो आपको लगता है सही या इमांदार नहीं है यहां आपको खुद से हमेशा पूछने के लिए एक सवाल है वो दुनिया कैसी होगी जिस में सब मेरी तरह होंगे यह सवाल आपको एक उन्चा स्थर बनाने के लिए जोर डालेगा ऐसे काम करें मानो आपके हर शब्द हर काम यूनिवर्सल लौ बनेंगे ऐसे बड़ें मानो सब आपको देख रहे हैं और आप जैसा बन रहे हैं और जब दुबिदा हो वही करें जो आपको सही लगे अगर आप अपने सिध्धान्त को रखें वो क्या है आप किस पर विश्वास करते हैं जब कभी भी आप तनाव का अनुभाव करते हैं इसका मतलब आप अपने सिध्धान्त के साथ समझोता कर रहे हैं जो भी हो उससे समझोता ना करें बारवा रहसे, अपनी परमुक प्रात्मिक्ता चुनें और उस पर एकागरता से काम करें ब्रैंट ट्रेसी के अनुसार, दो दिमाग वाला आदमी अपने हर तरीके में औस्थाई होता है आपके हातों में जो काम आया है, वो करें अगर आप प्रात्मिक्ता बनाने की आदर डालें और उस पर एकागर होकर काम करें तो आप वास्तव में जीवन में कुछ भी हासिल कर सकते हैं वो जो बहुत पैसा कमाते हैं, संपत्ती बनाते हैं और आर्थिक सफलता पाते हैं उनकी सफलता का एक परमुक कारण ये भी है अपने लिए सबसे प्रात्मिक काम चुनना और तब उस पर तब तक काम करना जब तक की वो पूरा ना हो जाए आपकी इच्छा शक्ती, आपकी अनुशाशंता और आपके ब्यक्तिकत चरिप्र की परिक्षा है अगर आप सफलता चाहते हैं तो यह सबसे कठिन लेकिन सबसे महतुपन काम है यहाँ एक सुत्र है, जब आप लक्षे बनाते हैं तो उसे हासिल करने के लिए आपको जो भी करना है उसकी सूची बनाएं उसे प्रात्मिक्ता के आधार पर बांटें और तब खुद से चार सवाल करें पहला सवाल, मेरे लिए सबसे महतुपन काम क्या है? आपके काम और ब्योसाई के लिए अन्य सभी चीजों से अधिक महतुपन क्या है? दूसरा सवाल, मुझे पेसे क्यूं दिये जा रहे हैं? मुझे किस काम के लिए रखा गया है? रिजल्ट पर ध्यान दें ना कि किरिया पर तीसरा सवाल, वह कौन सा काम है जो केवल मैं कर सकता हूँ? अगर अच्छे से करूँ तो क्या अंतर होगा? यह काम केवल आप कर सकते हैं. अगर आप यह नहीं करेंगे तो यह नहीं होगा. लेकिन अगर यह आप करें तो आपका आपके ब्योसाई और ब्यक्तिकत चीवन प कैसे करता हूँ? इस सवाल का हर समय केवल एक जवाब होगा. अपने समय का सबसे अच्छा उप्योग और तब उस काम को शुरू करना आपकी आर्थिक सपलता का सूतर है. अंत में इस काम पर एकागर होकर काम करना शुरू करें. सबसे महतुकुन काम. वह काम तब तक करें जब तक की वो 100% पूरा नहीं हो जाता. दूसरी और ध्यान ना दें. खुद को वो काम करने के लिए तब तक प्रेरित करते रहें जब तक की वो पूरा नहीं हो जाता. अच्छी खबर यह है कि जब आप लगातार प्रात्मक्ता बनाने और सबसे महतुबन काम पर एकागर चित होकर काम करने लगेंगे. आप जल्द ही उच्छ स्तर का काम करने की आदत बना लेंगे. यह आदत तब आटोमेटिव हो जाएगी और आपकी स्वलता वास्तव में दे हो जाएगी. यह एक अकेली आदत ही आपको सव निर्मित करोड़ पती बना सकती है. यहां अभ्या करें तब तक जब तक की वो शत्परतिशत पूरी नहीं हो जाती. आपकी यह करने की योगेता अकेले ही आपके जीवन को बदल सकती है. तेरवार हैसे बिश्वसनियता और शिगरता के लिए अपनी परतिश्टा बनाएं. डिन ब्रिगस के अनुसार अपना काम करें. केवल काम नहीं अपने सामर्थे से थोड़ा ज्यादा करें. वो थोड़ा ज्यादा काम बाकी के काम से ज्यादा मुल्यवन है. समय 21 श्तापदी का सबसे बड़ा धन है. आज हर कोई अदबुद हड़बडी में है. ग्रहक जिन चीज़ों को जानते भी नहीं है. वो उसे कल की ता बाएर बदल देते हैं. तुरंत की संतुष्टी अब शिगर नहीं रह गई है. आपका काम है कि इस गती के लिए परतिश्टा बनाना. अत्य आवशक्ता को समझें. काम करने के लिए भाव विक्सित करें. मौका मिलते ही आगे बढ़ें. अगर किसी को किसी चीज़ की ज़र जब आप कोई काम चाहते हैं तो उसे किसी बियस्त इनसान को दें. जो लोग जल्दी काम करने की परतिश्टा बनाए रखते हैं उन्हें आवसर ज्यादा मिलता है. वह ज्यादा से ज्यादा काम कर पाते हैं. जब आप सबसे परमुख काम चुनने की योग गता और इस जल् यहां पर अभ्यास कारे हैं कि किसी एक मुख्य काम को चुने जो आप शुरू कर रहे हैं या अंत करने वाले हैं और उस पर तुरंत काम करने का प्रण लें यह जादू शब्द धोराते रहें अभी करें इसे अभी करें इसे अभी करें चोदुआ रहसे शिखर से शिखर तक चड़ने के लिए तयार रहे विन्स लामाडी के अनुसार जीत कभी भी कभी कभी हासिल होने वाली चीज नहीं है यह हमेशा की चीज है ठीक एक पहाड आरोही की तरहे जो एक चोटी पर पहुंचता है और फिर दूसरी चोटी पर पहु है दो कदम आगे और एक कदम पीछे सभी बिजनिस चीवन चकर और दोर से बने हैं चकर कभी उपर है तो कभी नीचे ब्योसाय में बदलाओ प्राय इंडिस्ट्री में बदलाओ ला देते हैं आज का यूगी इंटरनेट का है टेकनलोजी का सभी दिशा में बिस्तार हो रह जिस से पहले बेवसाय होगा करता था को बदल रहे हैं धिर्ग कालिन द्रिश्टी कौन बिक्सित करें आप जो भी करते हैं दूर तक सोचें भविश्य के अगले दो तीन चार पांच साल की योजना करें जीवन के छोटे मोटे उतार चड़ाओ में भावनाओ में नाब हैं खुद को हर समय याद दिलाते रहें कि आपके जीवन में सब कुछ चक्र से चलता है छोटे मोटे बदलाओ में शान्त और स्थिर रहें जब आपका लक्सिस पष्ट है और आप उस पर रोज काम कर रहे हैं कुछ सालों बाद आपके दोर की दिशा उपर की और आगे की और यहां पर अभ्यास कारे है कि आपके बियुसाय के परमुक चक्र और दोर को ढूंडे मारकेट कहां जा रहा है क्या बदल रहा है और आपको इस बदलाओं में कैसे ढ़लना है कल की बहतर दुनिया के लिए आज आपको क्या कदम लेने चाहिए ताकि आप कल लांबावित हों आपका जवाब जो भी हो वो कदम आज ही उठाएं पंद्रवार हैसे हर एक चीजों में सव अनुशाषन का अभ्यास करें अलबर्ट हावर्ट के अनुसार सव अनुशाषन ऐसी योग्यता है जो आपसे वो करवाईगी जो आपको करना चाहिए और जब आपको करना चाहिए चाहे आपको वो पसंद हो या नहीं सव अनुशाषन जीवन में सफलता और सव निर्मित करोड़पती बनने का महतुपून तत्व है जो आपको करना है इसके लिए अगर आप खुद को अनुशाषित कर सकते हैं चाहे आपकी इच्छा हो या ना हो तो वास्तव में आपकी सफलता निश्चित है सव निर्मित करोड़पती बनने का सुत्र है धिर्ग कालिन द्रिष्टी कौन रखने के साथ साथ लगु कालिन संतुष्टी को बिलंबित करने की यूग्यता आर्थिक रूप से सौतंतर बनने के लिए धिर्ग कालिन लक्षे बनाएं हर एक दिन के हर एक खर्चे को अनुशासित करें आपको केवल वही करना है जो आपको आपके धिर्ग काली लक्षे तक पहुंचने की निश्चिता देता है सौ अनुशाशन में आवशकता है सौ परवुत्व, सौ नियोंतरन, सौ जिम्मेदारी और सौ दिशाकी सफल और आसफल लोगों के बीच का एक परमुक अंतर है सफल लोग उन चीज़ों को करते हैं जिने करना आसफल लोग पसंद नहीं करते वह चीज़ें क्या है? वास्टिकता में सफल लोग भी उन चीज़ों को करना पसंद नहीं करते पिर भी वो करते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि जीवन में उनकी जो आकांक्षा है उन्हें पाने के लिए उन्हें यह कीमत चुकानी होगी सफल लोग खुशाल रिजल्ट के बारे में ज़्यादा सोचते हैं जबकि आस्फल लोग खुशाल परिक्रिया के बारे में सोचते हैं, सफल लोग लक्षे को हासिल करने के लिए काम करते हैं, वो काम जो मुश्किल है कि इंतु महतोपून है, जबकि आस्फल लोग उन कामों को करते हैं जो आसान हैं जिने करने में उन्हें मजा आता है, जो खुद को ज़्यादा पसंद करने लगेंगे और ज़्यादा मान देंगे और आप सो अनुशासन छोटी छोटी बातों में जितना लाएंगे वो आपको बड़ी चीजों में उतना मदद करेगा. याद रखें, जिवन में हर चीज एक परिक्षा की तरह है, हर दिन, हर घंटे और यहाँ तक की हर मिनट आप परिक्षा दे रहे हैं, सो परवुद्व, सो नियंतरन और सो जिम्मेदारी की परिक्षा, परिक्षा यह है कि आप खुद से उन कामों को करवा पा रहे हैं जो या आप अपने गुजरे दिनों की समस्याओं से घिरे हुए हैं, जब आप परिक्षा पास करते हैं, तब आप आगे की और बढ़ेंगे। इस शेत्र को चुने जहां अनुशाशन के आभाव में आपको सफलता नहीं मिल रही हैं, उस शेत्र में अनुशाशन लाने का निरने आज लें, दूसरों को अपने निरने के बारे में कहें, जब तक नई आदत ना बने, कोई अपवाद ना सुने, यह निरने अकेले ही आपक जिवन बदल सकता है, सौलवार हैसे, अपनी सोभाविक सरजनात मक्ता को बाहर निकालें, एलबर्ट आइनस्टैन के अनुसार कल्पना यथार्थ से ज़्यादा महत्वपून है, यहां कुछ और अच्छी खबरें हैं, आप एक समर्थ पर्तिवाशाली बित्ती हैं, आप अब तक जितना इस्तेमाल किया है, आपके पास उससे कई अधिक दिमाग और योगेता है, आपके दिमाग के पास दस अरब सेल्स हैं, जो निवरोन और डेडराइट्स के द्वारा अन्य बीस हजार सेल्स से जुड़े हुए हैं, इसका मतलब आपके दिमाग के सेल्स का पर इसका मतलब आपके सफल होने की योगेता भी ओसमित हैं, आपके इस रिजनात्मक्ता में स्पूर्थी के लिए तीन तत्तो है, पहला तिवरता से वांचित लक्षे, दूसरा समस्या पर दवाव डालना और तीसरा केंदरित सवाल, आप लक्षे को हासिल करने में अपने दि आपका मस्तिक्ष, आपकी स्रिजनात्मक्ता एक मास पेशी की तरह है, आप इसका इस्तेमाल जितना करेंगे वो उतनी लचीली और मजबुत बनेगी, आप वास्तों में अपना IQ बढ़ा सकते हैं, अपने आपको सारा दिन रचनात्मक्ता कामों में लगाएं, और याद ठीक वेसे ही जैसे आप मास पेशियों को गहन प्रिक्ष्रम के बाद बनाते हैं, दिमागी कसरत से आपका दिमाग बढ़ेगा, यहां आपके लिए मस्तिक्षमता बढ़ाने और अपने बहुत अच्छा कर पाने के गुन को स्पूर्थी में लाने के लिए एक अभ्यास है, कागज का एक पना लें, अपने सबसे महतुपन लक्षे को लिखें और सबसे परमुक समस्या स्वाल के रूप में उपर लिखें, जैसे अगले 24 या 36 महिनों में मैं अपनी आमदनी दुगनी कैसे कर सकता हूँ, अब खुद को अनुशाशित करने के लिए कम से कम 20 अलग अल रह जाएंगे, यहां अभ्यास कारे है कि आप अपनी सबसे कठिन समस्या या सबसे आकांख्षी लक्षे को लिखें और तब कलपना करें कि समस्या का समाधान हो गया या लक्षे आसिल हो गया, समाधान या प्रापती कैसी दिख रही है, इस रिजल्ट्स को लाने के लिए आप तुरंट क्या कर सकते हैं, याद रखें, कारेवाई ही सब कुछ है। सत्रवां रहसे, सही लोगों के साथ रहें। चारली जॉन्स कहते हैं कि पांस सालों में आप वही इनसान रहेंगे, सिवाए उन लोगों के लिए जिन से आप मिलते हैं, और किताबें जो आप पढ़ते हैं, आपके जिवन में आपकी सफलता या खुशी का पूरे 85 परतिशत इस बात पर निर्वर करता है कि आपके ब्यक्तिगत या ब्योसाइक जिवन में अन्य लोगों के साथ कैसे संबंद हैं। आपके संबन्द अन्य लोगों के साथ जितने सकारात्मक होंगे और आप जीवन में उतने ज़्यादा सफल बनेंगे और उतने ज़्यादा खुश रहेंगे और उतना ही आगे बढ़ेंगे. वाटसब में आपके जीवन के हर टर्निंग पॉइंट पर कोई ना कोई जरूर होगा या तो आपकी मदद के लिए नहीं तो आपके जीवन में भादा डालने के लिए सफल लोग अच्छे रिष्टे बनाने और निभाने की आद़त डालते हैं. वो अच्छे लोगों से मेल जोल बढ़ाते हैं. परिणाम सवरूप वो उन लोगों से कहीं अधिक सफल होते हैं जो हर रात घर जाकर टीवी देखते हैं. हर चीज में संबंद की एहम भूमिका होती है. आपकी सारी समस्या गलत आदमी के साथ गलत संबंद बनाने का परिण होती है और आपकी सफलता अच्छे लोगों के साथ अच्छे संबंद बनाने की. आप उनकी मदद करते हैं और वो आपकी. आपकी 90 परतिशत सफलता निर्भर करती है कि आपके मेल जोल पर वैसे लोग जिनके साथ आप ज़्यादा समय बिताते हैं. आप एक गिर्गिट की साथ मेल जोल रखें. उनके साथ संबंद रखें और आशावादी हैं जिनके पास लक्ष हैं जो जीवन में आगे बढ़ रहे हैं. निराशावादी लोगों से दूर रहें. सो निर्मित करोड़ पती हमेशा नेटवर्क बनाते हैं. वो उध्योग और कारोबार की हर मिटिं हैं जब भी आप किसी नए आदमी से मिलें उनके ब्योसाय के बारे में बात करें. उनसे खास कर वो बातें पूछें जिनकी आपको जरूरत हैं और फिर जितनी जल्दी संबव हो सकें उनके पास ग्राहक भेजें. हमेशा देने की सोचें ना कि लेने की. नेटवर्क बनाने का सबसे अच्छा तरीका है औरों को उनके ब्योसाय में मदद करना. उनसे वापसी की उमीद कभी ना करें. आप जितना देंगे आपको उस जगे से उतना ज़्यादा मिलेगा. जहां से आपने उमीद भी नहीं की होगी. यहां पर अभ्यास कारे है कि अपने जीवन में वर उनके लिए क्या कर सकते हैं याद रखें आप पहले बौएंगे फिर खाएंगे. अठारवा रहसे अपने स्वास्ते का अच्छा ख्याल रखें. ठ्याडर रूजवल्ट के अनुसार सफलता की कुंजी एक स्वस्त शरीर में स्वस्त तिमाग हैं. दिर्ग जीवन और फिज तर जी सकते हैं. आपको अच्छे स्वस्ते के लिए 80 या 90 या 100 साल जीने का लक्षे बनाना चाहिए. अगर आप ये निरने लें तो आप ये कर सकते हैं. पहला कम से कम 80 साल जीवन जीने का लक्षे बनाएं. फिर अपने आज के स्वस्तिय संबंदत चीजों को देखें. फि पहला है सही वजन, अपने वजन को नियंतरण में रखने का लक्षे बनाएं और बाकी के जीवन में फिट रहें। वजन घटाने और शारिरिक फिटनेस के लिए पांच शब्दों का फॉर्मूला है, It less and exercise more, कम खाना और अधिक कसरत करना। दूसरा सुत्र है उचित संतुलन अहार और इसका सुत्र है बहतर खाएं, कम खाएं, प्रोटीन, फल, सबजी, ज्यादा खाएं, अपने जीवन से मिठाई, कॉल्डरिंग्स, केंडी और चीनी वाले भोजन निकाल देना, अलग से नमक लेना बंद करना और मेदा खाना बंद लेंगे, तो जीवन के अन्य हिस्सों पर भी नियंदरन पा लेंगे, धिर्ग आयू का तीसरा सुत्र है उचित ब्यायाम, इसमें जरूरत है सब्ता में लगबग 200 मिनट कठिन शारिरिक ब्यायाम की, या औसतन 30 मिनट रोज, आप सब्ता में 3-5 तिन, 30-60 मिनट तेजी से च हैं, तो आपको हेल्थ कलब जोइन करना चाहिए, या अपने घर में ही फिटनेस उपकरन लाना चाहिए, और ब्यायाम करना चाहिए, बहुत अच्छे शारिरिक स्वास्ते और धिरगायू का सुत्र है, अपने स्वास्ते के स्थर को स्पष्ट खास लक्षे बनाना, योजन करने का है, तो स्वास्ते लक्षे होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा जीना, ताकि आप अपने पैसे से जीवन में आनंद प्राप्त कर सकें, यहां पर अभ्यास कारे हैं कि उन स्वास्ते संबंधी आदतों को जाने, जो आपको स्वास्त और स्पूर्ती दायक रहने के ल सहत की आदत पूरी तरह से ना हो जाए, उननिस्वा रहस्य निरनायक और करमट बने, विल्यम शेक्स्पिर के अनुसार तकलीफों के समंदर को बाहों में भर लें और यह करते हुए उन्हें खतम कर दें, सवनिर्मित करोड़पती के गुनों में एक हिया है कि वो बहुत सा प्रोबैबलेटी के अनुसार अगर आप सफल होने के लिए बहुत बार कोशिश करते हैं तो आप सही समय पर सफल हो जाएंगे और सफल लोग निर्ने नहीं ले पाते, उन्हें पता होता है कि उन्हें यह करना चाहिए या यह नहीं करना चाहिए लेकिन एक मजबूत निर्ने लेना उनके चरित्र में नहीं है या उनके पास संकल्प शक्ती नहीं है, वो कभी आर्थिक स्वतनता हासिल नहीं कर पाते, वो उससे कहीं कम पाते हैं जितना की उनके लिए संबब था. जब आप निरनायक होते हैं, आप शिगरता से जीवन में चलते हैं अन्य लोगों के मुकाबले आप एक दिन में कहीं ज़्यादा काम करते हैं अपने आसपास के लोगों से कहीं आगे बढ़ते हैं आप खुद को ज्यादा उर्जा स्पूर्थी और प्रेरणा में टैप करते हैं और ये आपको बहुत आनन देता है और तब ये सकारात्मक उर्जा आपको आपके लक्षे की और तेजी से बढ़ाता है यहां अभ्यासकारिय है कि खुद से पूछें वो क्या काम है अभी तुरंत करूं तो इसका मेरे नतीजे पर बहुत सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा इसका जवाब जो भी हो उसे तुरंत करें बीसों रहसे और सफलता को अपना बिकल्प कभी ना बनाएं फ्रेंकलिन डी रूजूल्ट कहते हैं कि डरने के लिए कुछ भी नहीं है डर के अलावा और सफल होने का डर व्योसक जीवन में सफलता की सबसे बड़ा रुकावट है याद रखें और सफल लोगों से आप और ज्यादा मजबुत बनते हैं आपका संकल्प और भी द्रिड होता है और सफलता का डर या पहले से ही खुद को और सफल मान लेना आपको अपंग बना सकता है सफलता के रास्ते में जाने से यह आपको पीछे खींचेगा एक नوجवान जर्नलिस्ट ने एक बार आई बीम के संस्थावक थोमस चे वाटसन सिनियर से पूछा वो इतनी तेजी से इतने सफल कैसे हो गए वाटसन ने इसका जवाब बहुती सुन्दर शब्दों में दिया अगर आप तेजी से सफलता चाहते हैं तो अपनी और सफलता का डर दुगना कर दीजी सफलता और सफलता से बहुत दूर रहती है आगे बढ़ने का सहास करें सो निर्मित करोड़ पती हमेशा अपने लक्षे की दिसा में रिस्क लेने को उतसुक रहते हैं आपकी रिस्क लेने की प्रविर्थी आपके धन्वान होने की उत्सुकता का इंडिकेटर है। आपने जब भी रिस्की प्रिस्तिती का सामना किया है, खुद से ये सवाल करें, अगर मैं आगे बढ़ता हूँ, तो सबसे खराब वो क्या चीज है जो हो सकती है। और फिर जैसा सो निर्मित करोड़पती जे पॉल गेटी ने कहा है कि यह जो भी हो, ये नहीं होगा, आपको ये सनुश्चित करना होगा। सच यह है कि जब लोग औस पलता से ड़ते हैं, सब गरीबी और घाटे से ड़ते हैं, लेकिन सो निर्मित करोड़पती लगातार हिम् इस डर का सामना करते हैं और हर हाल में कारवाई करते हैं। रैल्फ डवल्यू एमसर ने लिखा है कि अपने जीवन में उन तमाम चीजों को करें जिससे आप ड़ते हैं, ऐसा करने से डर का मरना निश्चित हैं। जब आप हिम्मत से काम करते हैं, आपके अंदर एक शक्ती आती है। हर काम आपका साहस बड़ाता है, जब भी आप सबलता की आशा के बिना आगे के दिशा में कदम बढ़ाएंगे आपका भय खत्म हो जएगा और आपका साहस और आत्म बिश्वाष बढ़ेगा और आखिरकार आप उस जगे पहुंच जाएंगे जहां हैं आप किसी कंट्रोल के हेड हैं जब उनके चारों तरफ लोगों ने ये सोचना शुरू किया कि संभवता अंत्रिक्ष्यान और अंत्रिक्ष्यात्री डूबने वाले हैं तो उन्होंने जोर से उद्गोशना की और सफलता विकल्फ नहीं है आपका काम है खुद को वचन देना सौनिर्मि खुद के लिए लक्ष बनाना उसे लिखना और हर दिन उसके लिए काम करना आप को खुद को हर दिन ये या दिलाना है कि हर समस्या या कठिनाई में और सफलता विकल्प नहीं है या आपको अन्य किसी चीच से ज़्यादा धिर्गकालीन सफलता के निश्चिता देगा यह अभ्यास कारिय है कि अपने जीवन के सबसे परमुख डर को जाने जैसे और सफलता, छांटा जाना, आलोचना और उस काम को करने का प्रण लें जैसे कि डर ना हो, कल्पना करें कि अगर आप इस तिशा में काम करते हैं तो आपकी सफलता निश्चित हैं, तब इसे करें. 21 रहसे, द्रिड़ता परिक्षा पास करें. केल्बिन कुलीस कहते हैं कि द्रिड़ता की जगे कोई नहीं ले सकता, परतिवा भी नहीं, परतिवा शाली लोगों के और सफल हो जाने की कहानिया सबसे आम है, जीनियस भी नहीं, किसी जीनियस को उसका हक ना मिलना अब तो एक कह भावत बन गया है, शिक्षा भी नहीं, दुनिया बहुत शिक्षित लोगों से भरी पडी है, ध्रिड़ता और लगन ही सर्वशक्तिमान है, ध्रिड़ता चरितर का अति बलशाले गुन है, जैसे स्टील के लिए कारवन है, ठीक वे से ही चरितर के लिए ध्रिड़ता, यह अत्य आउशक गुन है, जीवन में सफलता के लिए यह मैतुपून है, यहां सफलता और दिर्दा का एक परमुक रहस्य है, अगर आप सफलता के रास्ते पर जाने के लिए काम कर रहे हैं, तो आपके दिमाग को बादा और निराशा के लिए पहले से तयार कर लीजिए, आप परन कर लें कि चाहे जो भी हो, आप हार नहीं मानेंगे, दिर्द रहेंगे, जब आप कठिनाईयों और समस्याओं से पराजित हो जाते हैं, उस समय आपके पास दिर्दा बनाने का परियाप्त समय नहीं रहेगा, लेकिन अगर आप पहले से ही उन उतार चड़ाओं के दिर्दा एक ऐसा गुन है, जो अन्य किसी चीद से ज़्यादा आपकी सफलता को तै करेगा, यह आपकी परमुक बिक्तिकत पुंजी हो सकती है, सही माईने में दिर्दा खुद पर अपने बिश्वास और सफलता के लिए आपकी योग्यता का सही मापदंड है, याद रखे जिवन एक परिक्षा है, आपको आपकी सफलता के लिए दिर्दा की परिक्षा देनी होगी, उसे पास करना होगा और यह परिक्षा अकसर अचानक आती है, यह कभी भी हो सकता है, और प्राय उस समय जब आपने उम्मीद ना की हो, यह वो समय है जब आप खुद को और अप किस मिटी के बने हैं, आप क्या कर सकते हैं, ग्रीक दार्शनिक इपिक्टेटस ने एक बार लिखा था, परिस्तित्या ब्यक्ति को नहीं बनाती, उनको तो केवल महसूस कराता है, आपके जीवन में एक चीज़ जो टाली नहीं जा सकती, वो है बार बार संकट का आना, अग संकट को टाला नहीं जा सकता, आपके पास जितना बड़ा लक्षी होगा, आपके सपने जितने बड़े होंगे, सव निर्मित करोड़ पती बनने का जिनून जितना ज्यादा होगा, आप उतने ज्यादा संकट और समस्याओं का सामना करेंगे, इस संकट को नियंतरन करने के लिए एक मात्र उपाय है संकट और कठिनाईों में शांती से निपटना और अच्छी ख़वर यह है कि आप इसे जितने धेरे और सकारात्मक तरीके से निपटाएंगे आप उतने ही मजबुत होंगे और एक दिन आप उस जगे पहुंच जाएंगे जहां आपको सफल होने से क जाहे जितनी भी कठिनाईया हों आपके रास्ते में जो भी रुकावटे आएं आप आगे बढ़ने का रास्ता ढूंट लेंगे आप आगे की और बढ़ते रहेंगे यहां अभ्यास कारे है कि आज आप अपने जीवन में किस सबसे कठिन प्रिस्तिती का सामना कर रहे हैं यह जो भी है उसे यह माने कि वो इस समय आपके पास आपको मुल्लेवान सीख देने के लिए भेजा गया है ताकि आप भविश्य में और सफल हो सकें वो सीख क्या हो सक अभी से हर कठिनाई या अपने पराजे में कुछ सीख डूड़ने की कोशिश करें यह आपको एक सव निर्मित करोड़ पती बनने में मदद करेगा निशकर्ष सफलता अवश्यमभावी है मुझे इस किताब के सबसे महतुकुन संदेश को दोहराने दे सफलता का पूरवा नुमान हो सकता है या किसमत की बात या घटना का सही समय सही जगे होना नहीं है सफलता उतनी ही अवश्यमभावी है जितना की यह सच है की सूरज पूरव से उकता है और पश्चिम में डूपता है आपने जो बातें सीखी उन्हें अभ्यास करके आप चिवन में आगे की और बढ़ेंगे आपको आश्चिर जनकलाव होगा जो लोग इसे नहीं करते या इसके बारे में नहीं जानते आप उनसे कहीं आगे रहेंगे अगर आप दृड़ता से लगातार वो चीजें करते हैं जो सफल व्यक्ति करते हैं दुनिया में कोई भी चीज आपको नहीं रोक सकती आप अपने भागय के निर्माता खुद बनेंगे आप अपने कर्म के कारिगर खुद बनेंगे आप अपने जीवन के चालक खुद हैं आप क्या कर सकते हैं इसकी कोई सीमा नहीं है केवल उस सीमा के जो आप खुद अपनी सोच पर लगाते हैं याद रखें आप उतने ही अच्छे और सक्षम है जितने की वो सफल लोग जिन से आप मिले हैं आप एक बहुत ही अच्छे इनसान हैं आप जितना सोच सकते हैं उससे कई ज्यादा काबलियत है आप में आपकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है बड़े सपने देखना जो आप बिलकुल वही ते करें उसकी योजना बनाएं इस पुस्तक में जो रहसे सिखाए गए हैं उनका अभ्यास करें अपने लक्षे और अपने सपने की दिशा में रोच काम करें परन लें कि आप हार नहीं मानेंगे जब आप यह काम करें तो खुद को भगवान की तरफ रखें आपको कोई नहीं रोक पाएगा आपकी सफलता कोई नहीं टाल सकता मेरे साथ पूरी ओडियो बुक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद इसी तरह की और आडियो बुक सुनने के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दवाना ना भूलें लाइक करें अगर आपको आडियो बुक अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट सेक्षन में बताएं कि आप और कौन सी ओडियो बुक सुनना चाहते हैं अगर आपके किसी भी सगे संबंधी या रिष्टदार को इस से मदद मिलती हो तो उन्हें ये ओडियो बुक जरूर शेयर करें एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद रिवाद